जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel all mix gyan sagar आपका स्वागत है। दोस्तों, आशा करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे, आपके घर परिवार में हमेशा खुशी मंगल बनी रहे। इस नवरात्रि पर्व में आपको एक बहुत ही प्रचंड एक विधि बताना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत लोगों ने प्रश्न किया था कि हमारे पर कोई तंत्र बाधा किया है तो हम स्वयं का कैसे काटन करें और स्वयं के यदि बंधन लगा हुआ हो तो उसको कैसे काटें। इसमें आप लोग एक मंत्र मैं बताने जा रहा हूँ। इसको आप जो है बहते हुए जल में वहाँ का जल आपको प्राप्त करना है, मिट्टी के बर्तन में उसको लाना है और ला करके घी का दीपक जलाना है और दीपक जला करके उसके समक्ष रख देना है उस पानी को। उसमें बेलपत्र, दूबी और तुलसी का पत्र, यह तीनों उसमें डाल देना है। उसके बाद में मधुरस, पुराना गुड़ और नीम का पत्ता यह भी उसमें डाल देना है। डालने के बाद में उनको जो है <clears throat> उसको रख करके आपको मंत्र से अभिमंत्रित करना है। अभिमंत्रित करते हुए इस मंत्र को 21 बार पढ़ते हुए उसको अभिमंत्रित कर लेना है पढ़ते हुए। और जब वह पानी तैयार हो जाएगा उसके बाद में आपको उस जल को ले लेना है हाथ में और उस जल को थोड़ा थोड़ा छिड़कना है। यदि आपके ऊपर हो तो आपके ऊपर छिड़केंगे। यदि किसी व्यक्ति में जादू टोना कोई भी नेगेटिव ऊर्जा हो किसी प्रकार से भी उसको किया कराया कर दिया गया होगा तो उसको आप जो है अभिमंत्रित करके देना है। ऐसा करने से वो कितना भी कितना पावरफुल घातक कोई भी मारण अस्त्र कोई प्रयोग किया गया तो तुरंत हट जाता है। यह प्रयोग को आपको मंगलवार, शनिवार, नवरात्रि के समय में, दशहरा के समय में, दीपावली के समय में, होली के समय में यह प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ इसको आप जो है किसी भी मंगलवार शनिवार को कर सकते हैं। यह पानी को आपको एक दिन बना लेना है इस शुभ दिन में, उसके बाद उसको साफ बोतल में रख लेना है। सा-, सभी पदार्थ को छान करके केवल जल रहेगा, पानी रहेगा केवल, और उसी को आपको अभिमंत्रित करना है। इससे आप कभी भी होता है जब किसी का भी किसी को कोई भूत प्रेत या कोई प्रक्रिया किया गया है, आप नहीं जान रहे कि सच बोल रहा है झूठ बोल रहा है, तब भी आप इसको जल को अभिमंत्रित करके उसको छिड़क करके जान सकते हैं। यदि नेगेटिव ऊर्जा हो तो वह कांपने लगेगा, थरथराने लगेगा, बेहोश हो जाएगा। यदि नहीं है तो कुछ नहीं होगा उसको। इसे आप परीक्षण भी कर सकते हैं, जान सकते हैं। अब मैं बताते हैं इसको मंत्र इस प्रकार से हैं। गेल परी गंगा जमुना से भेंट कराए, जा गंगा जा जमुना, कौन कौन के पाप धोए, अमुक के पीड़ा पाप धोए, ना मिटाए तो भगवान शंकर के सिर की गंगा ना कहाए। हाँक पड़े अवघड़दानी शिव शंकर के, सतपुरुष की दुहाई।
इसी तरह यह मंत्र है, इसी मंत्र को आपको जप करके, अभिमंत्रित करके उसको आप काम में ले सकते हैं। यह बहुत ही उग्र मंत्र है। दोस्तों, यदि आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बेल का उसको प्रेस करके आसल कर लीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास में पहुंच सके। इसमें आपको ग्रामीण मंत्र साधनाओं के बारे में आपको जानकारी मिलेगा, जिससे आप अवगत हो सकेंगे। वह जानकारी विलुप्त होने से पहले आपके पास संचय रहेगा, उनका प्रयोग करके जनहित जन कल्याण करें और दूसरों का भला करें। अब तक आपने वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।